आज आज ये लॉंच हुआ है और सबसे सस्ता काउट डिस्प्ले वाला 5G फोन है फास्ट रिफ्रेश रेट, ओलेट डिस्प्ले, 5G प्रोसेसर, 50 मेगापिक्सर, ड्यूल केमरा, सेट अप, स्लीमिन डिजाइन, यूज बैटरी और मैंनी मोर्ड दोस्तों, आज मैं Honor X40 का Unboxing और First Impression बताने वाला हूँ, जो आज ही लॉंच हुआ है, मेरा नाम मिलन है, और आप देख रहे है टेकिश टीटोर जैसे कि आपको बता है, लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले हमारी चनल में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट में box, box के उपर phone की branding मिल जाती है, box के seal को यहां से cut कर लेते हैं, और box के lead को open कर लेते हैं, तो सबसे पहले phone ही देखने को मिल जाता है, फोन वेट में हलका लगता है, इस cardboard box में user manual, sim ejector tool और clear case मिल जाता है, case की design के उपर से पता चल जाता है कि back में बड़ा सा rounded camera module मिलेगा, य आखरी में type C to a cable मिल जाता है, बस box में यही सब कुछ मिलता है, फोन के plastic wrap को remove कर लेते हैं, और बात करते है honor X 40 के design और बेट की, फोन का back देखे तो सबसे पहले eye catching camera module देखने को मिल जाता है, जो rounded shape में है, round तो यहां पर बहुत ही बड़ा है, लेकिन camera यहां पर दो ही और module के center में matrix mention किया गया है, और camera module के around chrome border भी मिल जाती है, बोटम में phone की branding मिल जाता है, वैसे phone के back में देखे तो यहां पर gradient finish मिल जाता है, light के reflection से different colors देखने को मिलेंगे, और phone का back count मिलता है, तो in hand fill भी काफी अच्छी मिलेगी, फोन की thickness करीब 7.9 mm की है, और weight करीब 172 grams का फोन में बड़ी battery मिलती है, तो भी यहां पर weight बहुत ही कम के सकते हैं, वैसे phone के back और front दोनों count मिलते हैं, तो single hand से hold करना भी काफी आसान होगा, honor x40 में display की बात करें तो 6.67 inch की OLED micro count display मिल जाती है, इस price segment में कभी भी count OLED screen देखने को नहीं मिले, in fact OLED count screen तो दूर की बात है, इस segment में ज्यादा दर phones में LCD display ही मिलती है, honor x40 की display देखे ये तो bezels और chin दोनों पतली मिल जाती है, और screen to body ratio भी ज्यादा मिलता है, डिस्पले में resolution full HD plus मिल जाता है, और refresh rate 120Hz की मिल जाती है, और साथ में DC dimming का feature भी मिल जाता है, जो ज्यादा दर flexive phone में ही मिलता है, आप यहां प area wise brightness level भी देख सकते हैं, और आप यहां पर देख सकते हैं काउड स्क्रीन मिल जाती है, जो 45 degree तक काउड है, लेकिन कई लोगों को flat screen ज्यादा पसंद है, ये तो personal preference की बात है, content watching में काउड स्क्रीन में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगे, लेकिन gaming में accidental touch होने के chances है, लेकिन all over इस price point पे देखा जाए तो इस segment की सबसे best display है ये, honor X40 में performance की बात करें तो snapdragon 695 octagon processor मिल जाता है, जो 6 nanometer fabrication process पे बना है, max clock speed 2.2 GHz की मिल जाती है, और 5G connectivity के साथ आता है ये processor, यानि ये mid segment का processor है, जो 5G connectivity के साथ आएगा, phone में max 12 GB तक RAM मिल जाती है, और RAM को 7 GB तक extend भी कर सकते ह तक RAM मिलेगी, phone में performance above average मिल जाएगा, और up to 20 अप एक साथ RAM में रख सकते हैं, जो बहुत ही अच्छी बात है, और phone में max storage भी 256 GB तक मिल जाता है, phone में king of glory 60 APS पे खेल सकते हैं, जहां पे average frame rate 58.9 APS तक मिल जाती है, और temperature करीब 34.5 degree तक ही जाता है, PUBG mobile भी 30 minutes खेलने के बाद, average frame rate 39.9 APS तक मिलती है, और max temperature 34.6 degree तक ही जाता है, all over phone में performance अच्छा मिल जाता है, high end game, medium setting पे आसानी से केल सकते हैं, owner X40 में camera की बात करें, तो rear facing dual camera setup मिल जाता है, जहां पे main camera 50 megapixel का मिल जाता है, और secondary 2 megapixel का micro camera मिल जाता है, तो यहां पे ultra wide camera missing है, और front में 8 megapixel का selfie camera मिल जाता है आप यहां पे sample photos देख सकते हैं, ओनर X40 में battery की बात करें, तो 5100 एमेज की huge battery मिल जाती है, जो average use पे 1,5 दीन आसानी से चलेगी, बेटरी को charge करने के लिए 40 watt का fast charger मिल जाता है, जो बेटरी को 66 minutes में ही 0-200% charge कर देता है, ओनर X40 के price की बात करें, तो base variant की price इंडियन रुपीज में करिब 17,100 से सुरू होती है, conclusion पे आए तो phone में display सुपब मिल जाती है, और ऐसे यह world का सबसे सस्ता account OLED display वाला phone है, performance भी above average मिलेगा, camera भी average मिल जाता है, बेटरी बहुत ही ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, और charging भी इस price point पे अच्छा कह सकते हैं, तो दोस्तों, आप क्या सोचते है, honor X40 के बारे में कौन सा feature आपको अच्छा लागर, कौन सी price में इंडिया में launch होना चाहिए, मुझे comment section में जरूर बताए, और दोस्तों, ऐसे ही latest update सबसे पहले देखने के लिए, और अगला की वह देखने क घुружण, तो झाल साथ, का दोस्तों, पाल से हैं, और अटाश भीजए, मुझे हैं, बाताश चाहिए, मुझे ऑ že रए, और यह, वह दोस्तों, पहले आदा़ए, मुझे हैं, जोस्तों दोस्तों, इंडिशया हैं, तोस्तों, एंड़ि Kris."